हेलो फ्रेंज इवर असोई में आपका स्वागत है आलो गोबी की सब्जी तोम के इवर बनाते हैं लेकिन मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी गोबी की बहुती तेश्टी रेसिपी मसाला को भी घुच्जी इसे बनाना बहुती असान है और खाने में बहुती तेश्टी ले इसके लिए हमने लिए एक किल्लो फूल गोबी इसको हमने अच्छे से दोकर वाश कर लेना है वाश करने के बाद इसे हम इस तरह छुड़चुरी टुक्रों में काट लेंगे फिर इसको हम ग्रेटर से ग्रेट करेंगे आप इसको मोटा या पतला किसी वी तरह ग्रेट कर सकते हैं और अब हम इसकी भुज्य बनाएंगे इसके लिए मैंने लिए तीन प्याच मीडियम साइज के साथ मेंने लिए तीन टमाटर मीडियम साइज एक चमच हमें लिए जीरा, एक चमच गर्म मसाला, एक चमच हमें लिए हल्दी पाउडर और एक चमच हमें लिए कश्मी लाल मिच पाउडर. हमने प्याच और टमाटर को बारी कट कर लिया आए और साथ में अदरा को हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया आए. अब हम गौबी की बुजी बनाना स्टार्ट करते हैं, इसके लिए हमें कडाही लेंगे, उसमें हम दो से तीन बड़े चमच ओयल डालेंगे, ओयल को हम अच्छे से गर्म करेंगे, ओयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, अब इसमें हम डालेंगे एक चमच जीरा, जीरे के करेंगे बारी कंटा हुआ प्याच को हम अच्छी से मिक्स करेंगे प्याच को अच्छी से मिक्स करने के बाद इसमें को मैं उद्रख योज ये काल विम ने मिडियन पर ही रखना है और प्याच को हमने गोल्डन ब्राउन करना है आप देख सकते हमारा प्याच गोल्डन ब्राउन हो गया है अब इसमें हम डालेंगे बारी कटा हूँ टमाटर तिर हम प्याच और टमाटर को अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद इस पे अब हम एड़ करेंगे मसाले सबसे पहले हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर एक चम्मच हम डालेंगे नमक नमक आप अपने तेश के अकोरिंग डाल सकते हैं एक चम्मच हम डालेंगे सावुत दन्या पाउडर एक चम मच हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर फिर हम इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम एक से दो मिनट के लिए इस तरह हैं पकने देंगे अब इसमें हम एट करेंगे एक कटोरी हरे मटर के दाने साथ में हम एट करेंगे कदुगस कीवी गोबी फिर हम मटर गोबी को मसाले में अच्छे से मिक्स करेंगे हमारी गोबी मसाले में अच्छे से मिक्स हो गई है अब इसको हम कबर करके रख देंगे पकने के लिए दो मिनट के लिए दो मिनट के बाद हम कबर को उठा देंगे और इसे हम अच्छे से फिर से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद इसे हम फिर से एक वर ढख देंगे दो से तीन मिनट के लिए गैस की फ्लेम को हम सिल्पर रख करेंगे दो से तीन मिनट हो गए है अब हम कबर को उठा देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और ये देखे हमारी घुपी की भुची बनकर रिक्तम से रेडी हो गई है आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है और ये कितनी खिली खिली बनी होई है अब हम गैस की फ्लेम को बन कर देंगे और अब इसे हम गर्मा गर्म सर्थ करेंगे बावल में आप देख सकते हैं कितनी ही टेश्टी हमारी घुपी की भुची बनकर रेडी हो गई है आप इसे ब्रेकपास्ट लंच में दिनर में कभी भी बना कर खा सकते हैं और ये भुची बनाने में बहुत ही असान है आप इसको रोटी के साथ खा सकते हैं या फिर प्राठे के साथ अगर आप ट्रेवल कर रहे हैं तो आप इसको पैट भी कर सकते हैं और रोटी के अंदर रोल करके आप बच्चों को टीखन में भी दे सकते हैं यह खाने में बहुत हेल्डी होती है आप इस रेसिपी को घर पर एक बाद जू ट्राइ करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स फैमली के साथ जादा से जादा शेयर करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले तो फिर मिलते हम एक नए रेसिपी और एक नए वीडियो के साथ Thank you for watching